फाइनली रियलमी ने अपना एक और नया स्मार्टफोन रियलमी का C sixty three five G को लॉन्च कर दिया। वही दूसरी तरफ वीवो का पॉपुलर स्मार्टफोन वीवो का T three X five G। वैसे तो इन दोनों स्मार्टफोन के प्राइस में 3500 रुपीज का डिफरेंस देखने को मिल जाता है, क्योंकि एक तरफ वही एक तरफ रियलमी के C sixty three five G को आप लोग सिर्फ बारह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपये की प्राइस में एट जी बी की रैम और one twenty eight G B storage वाले वेरिएंट को बाई कर सकते हैं। वही दूसरी तरफ वीवो के T three X five G को सोलह हजार चार सौ निन्यानवे रुपये की प्राइस में एट जी बी की रैम और one twenty eight G B storage वाले वेरिएंट को बाई कर सकते हैं। दोनों स्मार्टफोन का अगर परफॉर्मेंस की बात करी जाए तो एक तरफ रियलमी की C sixty three five G में आप लोगों को मीडियाटेक का डायमेंसिटी सिक्स थ्री डबल जीरो का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। वही दूसरी तरफ वीवो के T three X five G में क्वालकॉम स्नैपड्रैगन सिक्स जेन वन का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। अगर परफॉर्मेंस वाइज बात करी जाए तो इन दोनों स्मार्टफोन में से आप लोगों को वीवो के T three X five G में काफी ज्यादा बेटर परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएगा। वही इन दोनों स्मार्टफोन के अगर antutu score की बात करी जाए तो एक तरफ वीवो के T three X five G का जो antutu score निकल के आता है फाइव लैक्स फोर्टी नाइन थाउजेंड निकल के आता है। वही दूसरी तरफ रियलमी के C sixty three five G का जो antutu score निकल के आता है फोर लैक्स थ्री थाउजेंड निकल के आता है। अगर आप लोग भी इन दोनों में से किसी स्मार्टफोन को खासकर गेमिंग के लिए लेने के लिए सोच रहे हो तो इन दोनों स्मार्टफोन के जी एफ एक्स स्कोर यानी गेमिंग स्कोर को जानना बहुत ज़्यादा जरूरी है। जब इन दोनों स्मार्टफोन में थर्टी मिनट तक गेम को प्ले किया गया तो एक तरफ रियलमी के C sixty three five G का जो गेमिंग स्कोर निकल के आता है वो सिर्फ टू थाउजेंड टू हंड्रेड निकल के आता है। वही दूसरी तरफ वीवो के T three X five G का जो गेमिंग स्कोर निकल के आता है वो थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड निकल के आता है। दोनों स्मार्टफोन का अगर डिस्प्ले सेगमेंट की बात करी जाए तो एक तरफ वीवो के T three X five G में सिक्स पॉइंट सेवन टू इंच की बिग साइज की फुल एच डी प्लस पांचोल वाली I P S display देखने को मिल जाती है। डिस्प्ले की अच्छी स्मूथनेस के लिए वन ट्वेंटी हर्टेज रिफ्रेश रेट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। वही दूसरी तरफ रियलमी का C sixty three five G में सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन इंच की सिर्फ एच डी प्लस पांचोल वाली I P S display देखने को मिल जाती है। और डिस्प्ले की अच्छी स्मूथनेस के लिए 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, जो कि डिस्प्ले की क्वालिटी तो काफी ज्यादा बेटर वीवो के T three X five G में देखने को मिल जाती है। दोनों स्मार्टफोन का अगर कैमरा सेगमेंट की बात करी जाए तो एक तरफ वीवो के T three X five G के बैक में डुअल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाती है। फिफ्टी मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा मिलता है, बाकी का दूसरा कैमरा टू मेगापिक्सल का मिल जाता है विथ एलईडी फ्लैश लाइट के साथ। वहीं दूसरी तरफ रियलमी के C sixty three five G के बैक में सिंगल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है। थर्टी टू मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा मिलता है। इन दोनों स्मार्टफोन की अगर सेल्फी कैमरे की बात करें तो प्राइस में थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज का डिफरेंस देखने को मिल जाता है, पर इन दोनों स्मार्टफोन के सेल्फी कैमरे में डिफरेंस देखने को नहीं मिलता है। एक तरफ रियलमी के C sixty three five G में भी एट मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है, वही दूसरी तरफ वीवो के T three X five G में भी 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है। दोनों स्मार्टफोन का अगर बैटरी सेगमेंट की बात करी जाए तो बैटरी और चार्जिंग स्पीड दोनों के मामले में काफी बेस्ट हो जाता है। वीवो का T3x 5G 6000 mAh की एक बड़ी बैटरी मिल जाती है, 44 वाट के फ्लैश चार्जिंग के साथ USB type C port का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। वहीं दूसरी तरफ Realme के C63 5G में 5000 mAh की बैटरी देखने को मिल जाती है, सिर्फ 10 वाट के क्विक चार्जिंग के साथ USB type C port का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। सिक्योरिटी फीचर के लिए दोनों स्मार्टफोन में साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाते हैं। तो अब बात करी जाए कि दोनों में से कौन सा स्मार्टफोन आप लोगों के लिए बेस्ट है। अगर आप लोग भी अपने लिए परफेक्ट पावरफुल गेमिंग प्रोसेसर वाला ऑलराउंडर स्मार्टफोन लेने के लिए सोच रहे हो तो मैं आप लोगों को रिकमेंड करता हूं कि आप लोग 3500 रुपीज ज्यादा खर्च करके वीवो के T3x 5G को ही बाय करें।